महिला की कुछ समस्या ऐसी होती है जो वो सबके साथ शेयर कर सकती है, लेकिन कुछ समस्या ऐसी होती है जिसका उसको खुद को भी पता नहीं होता है कि ये नॉर्मल है या नहीं, और उसको लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन उसको रहता है कि ये चीज़ मेरे साथ हो रही है वो नॉर्मल है या नहीं, इसकी ट्रीटमेंट की मुझे ज़रूरत है या नहीं। और कभी-कभी वो चीज़ उसको नॉर्मल काउंट कर लेती है जहाँ पर उसको ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है, जिसके चलते उसकी हेल्थ के ऊपर बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट पड़ता है, कभी-कभी उसकी जान का भी खतरा बन जाता है। तो ऐसे में महिला के पास नॉलेज होना ज़रूरी है। ऐसे में एक चीज़ ऐसी है, पीरियड के दौरान CLOTS ka aana. पीरियड के दौरान CLOTS कितने आने चाहिए, आ रहे हैं तो वो CLOTS है वो नॉर्मल है या नहीं, उसकी मात्रा कितनी होनी चाहिए, CLOTS का कलर कैसा होना चाहिए, CLOTS आ रहे हैं तो CLOTS के साथ साथ जो उसको दर्द हो रहा है वो नॉर्मल है या नहीं। ये सारे ऐसे सवाल हैं जो बहुत ज़्यादा लोग मुझे पूछते हैं, जिसके लिए मुझे ज़रूरी था कि आज एक आपको डिटेल नॉलेज में दे पाऊँ, जिससे आपको पता चले कि आपके साथ पीरियड के दौरान जो CLOTS आता है वो नॉर्मल है या नहीं, इसका कंफ्यूजन आपका क्लियर हो जाए। और सबसे ज़्यादा दूसरा कंफ्यूजन उसको ये रहता है कि जब भी पीरियड के स्टार्टिंग में उसको क्लोट आता है और उसमें से भी एक बड़ा क्लोट आ जाएगा तो उसको यही कंफ्यूजन रहेगा कि इस महीने मेरी प्रेगनेंसी रुकी थी तो निकल गई है, तो क्या मुझे प्रेग्नेंट थी और वो निकल गई है नहीं। तो ऐसे में जो क्लोट होता है, प्रेगनेंसी का जो क्लोट होता है वो पूरा डिफरेंट कलर का शेप का रहता है, और जो नॉर्मल पीरियड का क्लोट रहता है वो दूसरा कलर का और दूसरे शेप का रहता है। तो उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। वो कैसे आप आइडेंटिफाई करेंगे वो इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। यदि आपको CLOTS आ रहे हैं तो CLOTS की क्या क्या ट्रीटमेंट की जाए और उसके लिए साथ में आप एडिशनल क्या ट्रीटमेंट करें वो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। यदि साथ में पेन है तो उसका मैनेज आप कैसे करेंगे वो भी इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं फ्रेंड। तो आखिर तक इस वीडियो में जुड़े रहिएगा, यहाँ पर आपके सारे सवालों का जवाब आपको मिल जाने वाला है। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर करना भी नहीं भूलना है। अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं। पीरियड के दौरान कितने CLOTS आने चाहिए, कितने आ रहे हैं, कौन से कलर का और कितनी साइज का हो तो वो नॉर्मल है। पीरियड का जो फ्लो आता है उसमें बहुत ज़्यादा वेरिएशन होते हैं। उसमें जो पीरियड के CLOTS आते हैं वो CLOTS में भी बहुत ज़्यादा वेरिएशन होते हैं। जैसे किसी को छोटे-छोटे टुकड़े पूरा दिन आते रहते हैं, तो किसी को एक बड़ा CLOTS एक बार निकल जाता है, फिर वहाँ पे लिक्विड फ्लो रहता है। किसी का फ्लो ऐसा रहता है कि जब वो टॉयलेट के लिए जाते हैं तो बड़े-बड़े CLOTS सिर्फ निकल जाते हैं, लेकिन पेट पे बिल्कुल भी नहीं आता है पीरियड। तो किसी को ऐसा रहता है कि वहाँ पर पूरी की पूरी मात्रा में बड़े-बड़े CLOTS पेट पे आते हैं, जब रात में सोने जाते हैं तो रात में फ्लो बिल्कुल बंद हो जाता है, सिर्फ और सिर्फ दिन में ही CLOTS आते रहते हैं।
किसी को ऐसा रहता है कि उसको फ्लो बिल्कुल नहीं आता, सिर्फ और सिर्फ CLOTS आते रहते हैं, लिक्विड पानी आता ही नहीं है, जम जम के आते रहते हैं, जो थक्के थक्के निकलते रहते हैं। और किसी को बड़े बड़े CLOTS निकलते हैं, किसी को छोटी छोटी मात्रा में CLOTS निकलते हैं। लेकिन यहाँ पर मेन सवाल यही है कि वो पीरियड का क्लोट क्यों बन जाता है, वहाँ पे थक्के थक्के क्यों निकलते हैं। देखो, ये जो एक नेचुरल नॉर्मल मैकेनिज्म है, जैसे ही हमें हाथ पे या पूरी बॉडी में जैसे ही चोट लगेगी, उसको ठीक करने के लिए वहाँ पे कोगुलेशन प्रोटीन को भेजा जाएगा, जो वो खून को बाहर निकलने से रोक देगा। यदि वहाँ पे कोगुलेशन नहीं होगा, यानी कि जम नहीं जाएगा ब्लड, तो ज़्यादा मात्रा में ब्लड निकलता ही जाएगा, निकलता ही जाएगा, बॉडी का ब्लड निकलेगा, हार्ट को दिक्कत आएगी, मौत तक हो सकती है। तो ये जो मैकेनिज्म है, यदि आपका ब्लड बंद नहीं होगा तो होती है, लेकिन आपकी बॉडी क्या करेगी, जैसे ही वहाँ से ब्लड ज़्यादा मात्रा में निकलना स्टार्ट हो गया, कोगुलेशन प्रोटीन को वहाँ पर भेज दिया, उसको जमा दिया है ताकि आगे का ब्लड वहाँ पे नहीं निकलेगा। आपको बच्चेदानी में क्या होती है प्रोसेस, बच्चेदानी में एंडोमेट्रियम लाइनिंग होती है जिसके अंदर ब्लड रहता है, जो बच्चे के विकास के लिए, पोषण के लिए होता है। जैसे ही बच्चा चिपकेगा नहीं, पीरियड आएगा आपका, यानी कि एंडोमेट्रियम लाइनिंग सेटअप हो जाएगी, जो पीरियड के दौर पे बाहर निकल जाएगी। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, कभी-कभी कोई कोई डिजीज में होता है जो वो वहाँ पे जो नली रहती है खून की, उसमें से ब्लड निकलता ही रहेगा, निकलता ही रहेगा, ज़्यादा मात्रा में ब्लड निकलेगा। अब वो ज़्यादा मात्रा में ब्लड ना निकले, उसको बंद करने के लिए बॉडी वहाँ पे कोएगुलेशन प्रोटीन भेजती है, जो उसको कम कर देती है, जमा देती है ब्लड को, और वो थक्के के रूप में बाहर निकलती है। तो यदि आपको भी थक्के निकल रहे हैं, ज़्यादा मात्रा में थक्के निकल रहे, बड़े-बड़े मात्रा में थक्के निकल रहे हैं, तो ये एक बात की साबिती है कि अंदर कुछ चल रहा है, आपके बच्चेदानी में कोई डिजीज पल रहा है जिसका डायग्नोसिस होना ज़रूरी है। और इसी तरह से ज़्यादा मात्रा में आपके अंदर ब्लड निकलता ही जाएगा तो आपको वीकनेस की दिक्कत आ जाएगी, विटामिन आपके अंदर कम हो जाएंगे, आपको चक्कर आना, बॉडी सफ़ेद पड़ जाना, पीली पड़ जाना, या फिर बात बात पे आपको ब्लैकआउट हो जाता है, पैरों में दर्द रहता है, बॉडी में आपको दर्द रहेगा, सूजन रहेगी, ये सारे सिम्टम आएंगे क्योंकि बॉडी में विटामिन सी नहीं है, बॉडी में कोई भी तरह का जो न्यूट्रिशन खून होना चाहिए वही नहीं है। तो विटामिन और खून की डेफिशिएंसी, इस तरह से यदि आपको CLOTS आ रहे हैं या ज़्यादा मात्रा में ब्लड निकल रहा है तो एक मुसीबत बन जाता है। तो ऐसे में क्या करें वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर जो हमने बताया था, सबसे पहले बात कर लेते हैं रीज़न कौन-कौन से है। सबसे पहला है फाइब्रॉइड। फाइब्रॉइड यानी आपकी बच्चेदानी में गांठें बन जाना। अब वो गांठें क्यों बनती है, वहाँ पे ओवरग्रोथ हो जाता है उस पार्ट में, उस पोर्शन में ओवरग्रोथ होने की वजह से वहाँ पे गांठें बन जाती है। अब यदि वो गांठ के अंदर एक भी आपको नली मिल जाती है, उस गांठ को खून की नली मिल जाएगी तो उसका ग्रोथ ज़्यादा होता रहेगा। यदि नली नहीं मिलेगी, सिर्फ और सिर्फ वहाँ पे टिश्यू रहेंगे तो उसका ग्रोथ कम होगा।
तो कभी कभी लोग ये बोलते हैं कि मैं फाइब्रॉइड की ट्रीटमेंट ले रही हूँ या फिर मैं फाइब्रॉइड को एक बार रिमूव कर दे तो फिर क्यों बन जाते हैं, क्योंकि टेंडेंसी हो गई बॉडी की, वहाँ पर यदि उसको नली मिल गई तो उसका ग्रोथ बढ़ता ही जाएगा और यदि आपने एक बार उसको रिमूव भी कर दिया तो ये टेंडेंसी वापस भी आ जाएगा। तो फाइब्रॉइड की सर्जरी कोई आखिरी इलाज तो है नहीं, उसके लिए आप होम्योपैथी ट्रीटमेंट ले सकते हैं, लेकिन उसमें भी टाइम लगता है, धीरे धीरे पाँच छः महीना लग जाता है एक फाइब्रॉइड को रिमूव होने में, एक फाइब्रॉइड को ठीक होने में, क्योंकि हर महीने फाइब्रॉइड का ग्रोथ होगा, फिर वो कम होगा, फिर ग्रोथ होगा, फिर वो कम होगा, इसलिए उसके ट्रीटमेंट में देरी लग जाती है। तो फाइब्रॉइड में इस तरह से आपको थक्के थक्के जम के ब्लड आना या ज़्यादा मात्रा में ब्लड आने से दिक्कत होती है। दूसरा होता है एंडोमेट्रियोसिस। एंडोमेट्रियोसिस यानी कि एंडोमेट्रियम लाइनिंग है वो सिर्फ और सिर्फ बच्चेदानी में सीमित ना रह के बाहर तक निकल जाएगी, आपके फेलोपियन ट्यूब में और ओवरी में भी चली जाएगी। तो एंडोमेट्रियोसिस में भी इस तरह से थक्के थक्के और ज़्यादा मात्रा में खून आना ये दिक्कत ज़्यादा रहती है। तीसरा एडिनोमायोसिस। एडिनोमायोसिस यानी कि आपकी दीवार अंदर की तीन लेयर की दीवार होती है तो अंदर की तरफ एक्सटेंड हो जाती है, तो जब जब आपको पीरियड आएगा ज़्यादा मात्रा में दर्द भी होगा, CLOTS भी निकलेंगे। चौथा इस तरह से क्लोटिंग डिसऑर्डर, हमने जैसे बताया था ना कि आपको जब चोट लगती है तो वहाँ पे आ, आ जाएगा कोएगुलेशन प्रोटीन। यदि कोएगुलेशन प्रोटीन ही आपकी बॉडी में कम है तो वो जम कैसे जमेगा वहाँ पे ब्लड। तो इस तरह से जब भी वहाँ पे ब्लड आएगा तो ज़्यादा मात्रा में आएगा और वहाँ पे थक्के थक्के की तरह आएगा। पीसीओडी में भी ये दिक्कत रहती है कि वहाँ पे पीरियड आता ही नहीं है, आएगा तो पीरियड अपने आप बंद नहीं होगा। तो पीसीओडी में भी दिक्कत रहती है कि पीरियड का फ्लो भी ज़्यादा होता है, एक दिन में हर घंटे में वहाँ पे पेड चेंज करना पड़ता है और उसमें जो CLOTS का प्रमाण रहता है वो भी ज़्यादा रहता है। तो पीसीओडी में भी आपको ब्लीडिंग डिसऑर्डर हो सकता है इस तरह से। तो इस तरह से सारे ऐसे रीज़न थे कुछ जहाँ पर आपको पीरियड का फ्लो भी ज़्यादा आ सकता है, गट्ठे भी ज़्यादा आ सकते हैं, दर्द भी ज़्यादा हो सकता है। तो उसके लिए क्या करेंगे, आप एक अल्ट्रासाउंड कराएंगे, अल्ट्रासाउंड में पता चल जाएगा आपको क्या रीज़न है, उसके ट्रीटमेंट करेंगे, आपको CLOTS निकलना बंद हो जाएगा। और हमने जो आगे बताया था आपको कि यदि आपको उसके साथ विटामिन की डेफिशिएंसी हो गई, जो बहुत ही नॉर्मल है, विटामिन की डेफिशिएंसी तो होनी ही है, क्योंकि जितना ब्लड पूरे महीने में बनेगा नहीं, जितना न्यूट्रिशन आप खा नहीं पाएंगे उससे ज़्यादा वहाँ पे निकल जाएगा। तो उसको वहाँ पे फुलफिल करने के लिए आपको साथ में आयरन की और मल्टीविटामिन की टेबलेट चालू रखनी चाहिए। उसके लिए सबसे बेस्ट विटामिन कौन सा है हम बताएं तो उसके लिए बेस्ट विटामिन है Neuherbs का ट्रू विटामिन। Neuherbs का ट्रू विटामिन हम आपको इस चीज़ के लिए क्यों सजेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि इसके अंदर है vitamin A, D, E, B complex यानी कि B one, B two, B six, B twelve, B nine, सारे बी कॉम्प्लेक्स इसके अंदर। विटामिन सी है, विटामिन सी क्या काम करेगा, वो आपके अंदर आयरन के एब्जॉर्प्शन को बढ़ाएगा। तो जो भी आयरन आप लेंगे बॉडी में या आयरन रिच फूड लेंगे उसका एब्जॉर्प्शन बढ़ेगा।
दूसरा है इसके अंदर सारे के सारे मिनरल्स जैसे मैग्नीशियम, जिंक है, आयरन है, कॉपर है, आयोडीन है, क्रोमियम है और सेलेनियम है। तो जैसे आपका ब्लड लॉस होगा तो उसके साथ साथ में मिनरल्स का लॉस भी होना है। यदि आप मिनरल्स नहीं लेंगे, रात में जो आपको पैरों में थकान लगती है या पैरों में चुसन होती है जिसके चलते आपको नींद नहीं आती, या बॉडी एक रहता है, कमर एक आ, कमर में दर्द रहता है आपको, तो वो सारी चीज़ें इससे ठीक होगी आपकी। दूसरा इसके अंदर है जिनसेन है, जिंको बिलोबा है, कोक्यूटेन है, कोलिन है, तो ये सारी चीज़ें आपके ओवरऑल हार्मोनल बैलेंस के लिए भी फ़ायदेमंद है। तो विटामिन के लिए ये ट्रू विटामिन एक ऐसी विटामिन की टेबलेट है जिसके अंदर आपको विटामिन भी मिल जाएगा, मिनरल भी मिल जाएगा और दूसरे हेल्थ ब्लेंड भी मिल जाएंगे। तो आपको ट्रू विटामिन यदि ज़्यादा ब्लीडिंग की दिक्कत है या फिर आपको वहाँ पे वीकनेस की दिक्कत है तो डेली की एक ले ही लेनी चाहिए। इसको लेना कैसे है, आप उसको दिन में एक टेबलेट लेनी है। किस तरह से ले सकते हैं, दोपहर में भी ले सकते हैं, रात में भी ले सकते हैं, खाना खाने के बाद आप उसको ले सकते हैं। दूसरी इसकी खास बात यह है कि ये नेचुरली ग्लूटेन फ्री है और प्रिजर्वेटिव फ्री है। तो ये जो Neuherbs का ट्रू विटामिन है इसके अंदर आयोडीन भी है। दूसरी खास बात ये है, तो यदि थायराइड इम्बेलेंस है तो ये भी आपको ठीक करने में थोड़ी सी हेल्प कर देगी। तो इस तरह से ये Neuherbs है वन से डे फॉर्मूला है जो बहुत ही अच्छी तरह से आपकी बॉडी को फिर से स्ट्रेंथ रिगेन करने में आपकी हेल्प कर देगी। यदि आप इसको परचेस करना चाहते हैं तो इसके लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख रहे हैं, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। और जो हमारा मेन क्वेश्चन था कि ये जो क्लोट आना यानी कि प्रेगनेंसी तो नहीं था, तो वो जो क्वेश्चन रहता है उसका आंसर ये है कि देखो यदि प्रेगनेंसी होगी तो प्रेगनेंसी जो जो क्लोट होगा वो वाइट कलर की थैली रहेगी। इनिशियल डेज में वहाँ पे बच्चा नहीं आएगा, पहले बच्चे की थैली आएगी जो वाइट कलर की रहेगी, उसके अंदर बाद में बच्चा आएगा। तो यदि क्लोट के साथ आपको वाइट कलर की थैली दिखती है आसपास में, वहाँ पर ब्राउन ब्लैक कलर का क्लोट रहता है, तो हाँ वो आपको अर्ली मिसकैरेज के चांसेस थे, वहाँ पे बच्चा था लेकिन वो निकल गया है। लेकिन यदि प्लेन आपको क्लोट आ रहा है, ब्राउन या ब्लैक या रेड कलर का क्लोट आ रहा है, तो वो बच्चा नहीं था। तो ये सब डिजीज ऐसे जिसको जड़ से ख़त्म करना ज़रूरी है, जड़ से ख़त्म होम्योपैथी कर सकती है। तो यदि होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के लिए आप हमारी अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो Telephonic appointment की सुविधा रखी है। आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए Whatsapp नंबर पर इतना बोलेंगे अपॉइंटमेंट चाहिए, आगे हमारी टीम आपको गाइड कर देगी। वीडियो अच्छा लगे तो बहुत ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये जो CLOTS की दिक्कत है हर एक लेडी में होती है और उसको अवॉइड करती है, सफ़र होती है बाद में। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए आज ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलो फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे नए वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए स्टे स्टे बाय।